दोस्तों, मई 2024 के एग्जामिनेशंस बहुत पास आ चुके हैं और हमें एफएम और एसएम का जो रिवीजन स्ट्रैटेजी है वो क्या रखना है उसके लिए आज हम इस video में बात करने वाले हैं। तो बिना टाइम को वेस्ट किए हम लोग अपनी बात को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, रिवीजन स्ट्रैटेजी का होल पॉइंट पर्पस क्या होना चाहिए? सर, पॉइंट ऑफ पर्पस ये है रिवीजन स्ट्रैटेजी का कि जितना भी हमने अभी तक पढ़ा है एफएम और एसएम में, उसको हम, वो नॉलेज को हम एग्जाम हॉल तक लेके जाएं, इस बात को इंश्योर करना ही रिवीजन स्ट्रैटेजी का सोल पर्पस ऑब्जेक्टिव होता है। ये कैसे करेंगे, आइए हम एक एक करके बात करते हैं, ठीक है ना। तो हम एफएम और एसएम दोनों के बारे में इसी video में बात करने वाले हैं, रिवीजन स्ट्रैटेजी क्या होनी चाहिए, ठीक है। चलिए हम चल रहे हैं सर सबसे पहले एफएम के ऊपर, और मैं एफएम में आपको बता दूं कि एफएम जनरली क्या होता है सर, यहां पर आसान मान लिया जाता है बच्चों के द्वारा, और बच्चे यहां पर बहुत ज्यादा केयरलेस मिस्टेक करते हैं क्योंकि वो ओवर कॉन्फिडेंट हो जाते हैं, और इसी को नहीं करना है। दूसरी सबसे बड़ी बात कि सर हमारे 2024 के एग्जामिनेशंस में जो एमसीक्यू की एंट्री हुई है उसकी वजह से ये सब्जेक्ट और डिफिकल्ट बन जाता है, ठीक है ना। एसएम के साथ भी यही कहानी है। एसएम भी क्योंकि थ्योरेटिकल है, पांच ही चैप्टर हैं, इक्वल वेटेजेस हैं, तो यहाँ पर बच्चे बहुत ज्यादा ओवर कॉन्फिडेंस में ले लेते हैं सब्जेक्ट को, और ये सब्जेक्ट एडवांटेज बन सकता है आपको ग्रुप में, पर कभी-कभी बर्डन या लाइबिलिटी बन जाता है क्योंकि आप इसको ओवर कॉन्फिडेंट हो जाते हैं इसमें, ठीक है ना। एमसीक्यूज का बहुत ज्यादा ध्यान रखना है, और एमसीक्यूज सबसे पहले आपको आईसीएआई ने जो प्रोवाइड किए हैं अपने बीओएस पर, ठीक है ना, बीओएस की साइट पर, वो जाकर सारे चैप्टर्स के सिंपल, मीडियम एंड हार्ड वाले लेवल के सारे एमसीक्यूज आपको कर लेने हैं, ठीक है। चलिए अब हम एफएम की बात कर रहे हैं सर। एफएम में देखिए रिविजन जो ऑर्डर होने वाला है मैं वो भी बताऊंगा, और रिवीजन पूरा हो, कंप्लीट हंड्रेड परसेंट हो, उसकी जो स्ट्रैटेजी है उसको इंश्योर कैसे करना है ये भी मैं आपको बताने वाला हूं। तो आपको करना क्या है, आपको एक सिंपल प्लेन पेज पर इस तरीके का एक चार्ट बनाना है जो आप video को पॉज करके बना सकते हैं। फिर उसमें सबसे पहले रिवीजन किससे स्टार्ट करना है सर, जो सबसे इंपॉर्टेंट चैप्टर है और जिसकी वेटेज भी काफी ज्यादा अच्छी है, that is investment decision. Investment decision में जितना भी पोर्शन आपका कॉन्सेप्ट का है आप उसको सबसे पहले करेंगे। अच्छा, कंसेप्ट सर कहां से करें, तो मैंने कहा सर आईसीएआई के स्टडी मटेरियल से भी कर सकते हैं। बाकी हमारे चैनल पर इन्वेस्टमेंट डिसीजन और इन सारे चैप्टर्स की जिसका मैं बात करने वाला हूं उनकी कंसेप्ट वीडियोस आपको प्लेलिस्ट में डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगी, तो उससे भी आप देख सकते हैं, ठीक है ना। अब आते हैं आगे, तो सबसे पहले कंसेप्ट करने हैं सबसे पहले, फिर उसके एमसीक्यूज करने हैं जो आईसीएआई ने बीओएस पे डाले हैं, तो मैं यहां पर लिख भी देता हूं।
आईसीएआई ने जो अपने बीओएस पे डाले हैं, बोर्ड ऑफ स्टडीज पे डाले हैं वेबसाइट पे, ठीक है ना। उसके बाद आपको प्रैक्टिकल क्वेश्चंस करने हैं और इस चैप्टर से रिलेटेड जितनी थ्योरी है उसको भी कर लेना है। थ्योरी नहीं छोड़नी है दोस्तों, क्योंकि थ्योरी से ही आपके एमसीक्यूज बनेंगे, चाहे वो प्रैक्टिकल चैप्टर हो चाहे वो सोल थ्योरी चैप्टर क्यों ना हो, जो, जो कि चैप्टर नंबर वन और चैप्टर नंबर टू है, ठीक है ना। चलिए इसके बाद आप आएंगे वर्किंग कैपिटल मैनेजमेंट के ऊपर। अगेन बड़ा चैप्टर है, बहुत ज्यादा स्कोरिंग है, उसका भी वीडियो अपलोडेड है यूट्यूब चैनल के ऊपर, प्लेलिस्ट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, ठीक है ना। अब सेम ऑर्डर फॉलो करना है, सबसे पहले कॉन्सेप्ट, फिर आपको एमसीक्यूज करने हैं, फिर उसके बाद के प्रैक्टिकल क्वेश्चंस करने हैं और उसके बाद आपको इसकी थ्योरी करनी है। सर आप जानते हैं कि वर्किंग कैपिटल मैनेजमेंट में abundant amount of theory present है, ठीक है ना। तो थ्योरी से बिल्कुल भी अपना you know hard work छुपाना नहीं है, कम नहीं करना है। चलिए आइए आगे चलते हैं। सर इसके बाद सेट ऑफ थ्री चैप्टर्स, जो मैं हमेशा बताता हूं कि जो भी एफएम कर रहा है उसको अगर कॉस्ट ऑफ कैपिटल करना है तो उसके साथ कैपिटल स्ट्रक्चर और फाइनेंशियल लेवरेज, ये तीनों चैप्टर साथ में करने चाहिए, क्योंकि कंसेप्चुअल अंडरस्टैंडिंग बहुत ज्यादा बेहतर हो जाती है इन तीनों चैप्टर्स को एक साथ करने पर। सेम ऑर्डर फॉलो करेंगे, concept, MCQ, practical questions and theory, ठीक है ना। लास्ट, अब सर प्रैक्टिकल चैप्टर्स में डिविडेंड डिसीजन है अगला, स्कोरिंग बट छोटा, ठीक है ना, इसलिए मैंने इसको एकदम एंड में रखा है, जहां पर लेबर ज्यादा है पहले मैंने उसको कंप्लीट करवा दिया है। वही ऑर्डर फॉलो, पहले क्या कंसेप्ट, फिर MCQs, practical question and then यहां पर थ्योरी, क्योंकि डिविडेंड डिसीजन में भी थ्योरी है, हम जानते हैं। अब रेशियोज, रेशियोज में आ जाते हैं सर। सबसे पहले रेशियोज के अंदर क्या हमें कंसेप्ट, यहां पर कंसेप्ट है नहीं, मैंने बट बोला है कि फॉर्मूले को फॉर्मूला नहीं समझना चाहिए, उसकी इंटरप्रिटेशन पे जाना चाहिए, और रेशियो की इंटरप्रिटेशन यहां पर मैं कंसेप्ट कह रहा हूं, ठीक है ना। उसके बाद आपको क्या करना है सर, उसके एमसीक्यूज करने हैं, उसके बाद उसके सारे प्रैक्टिकल क्वेश्चंस एंड उसकी थ्योरी भी करनी है, जैसे कि sir advantages and limitations of ratios, ठीक है ना, what are the sources of information for calculating ratios, इस तरह की जो जनरल लेवल की थ्योरी है वो आपको कर लेनी है। अब लास्ट आ जाते हैं हम अपने chapter number one and chapter number two पे। चैप्टर नंबर वन हमारा है scope and objective of financial management and chapter number two कौन सा है, टाइप्स ऑफ फाइनेंस। अब ये प्योर थ्योरी है तो इसमें कंसेप्ट कुछ नहीं है सर, एमसीक्यूज आपको जरूर से मिलेंगे यहां पर और प्रैक्टिकल क्वेश्चन नहीं है। उसके बाद आपको थ्योरी के जो क्वेश्चंस हैं वो आपको देखने हैं। तो यहाँ पर सिर्फ दो ही स्टेप में आपका रिवीजन पूरा का पूरा कंप्लीट हो जाएगा। मैंने एक भी चैप्टर यहाँ पे नहीं छोड़ा है, तो हंड्रेड परसेंट रिविजन कैसे करना है एफएम का ये मैंने आपको समझाया, और इससे इस पर्टिकुलर चार्ट से आप ये इंश्योर भी कर पाएंगे कि मान लीजिए अगर आपने किसी एक चैप्टर का, ठीक है ना, किसी एक चैप्टर का एमसीक्यू छोड़ दिया तो वहां पर आपको क्या लिखना है सर, रेड पेन से आपको पी लिखना है, दैट मींस पेंडिंग है, है ना। तो इससे आप इंश्योर भी कर पाएंगे, ट्रैक भी कर पाएंगे अपनी रिवीजन की जो प्रोग्रेस है। तो जहां जहां आपने जो भी छोड़ा हो वहां वहां आप क्या लिखेंगे, पेंडिंग, सो दैट बाद में आप जब इस चार्ट को देखेंगे तो जो जो बच गया वो आप पूरा कर पाएंगे, ठीक है ना। चलिए यहां तो हो गई सर एफएम की पूरी बात। अब हम आते हैं अपने एसएम की स्ट्रैटेजी के ऊपर। देखिए सर, हम ये बात जानते हैं कि एसएम के अंदर सबसे बड़ी एडवांटेज और डिसएडवांटेज दोनों यही है कि सर पांच ही चैप्टर हैं और वेटेज सभी चैप्टर्स की एकदम इक्वल है, ठीक है ना, 10-10 मार्क्स की। बट इनमें भी जो प्रायोरिटी चैप्टर्स जो आपको करने हैं वो क्या करने हैं sir, chapter number one, chapter number two and chapter number three, ठीक है ना। ये तीन चैप्टर सबसे पहले करने हैं और इनकी भी वीडियोस आपको हमारे चैनल पर मिल जाएंगी, ठीक है ना। उस प्लेलिस्ट का भी लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, ठीक है ना। और इससे आप मिनिमम कितने मार्क्स इंश्योर कर पाएंगे, तो मैंने कहा सर आप मिनिमम 30 टू 35 मार्क्स आप इंश्योर कर पाएंगे, 30 टू 35 मार्क्स आप यहां पर इंश्योर कर पाएंगे, है ना। तो चलिए, मैंने कहा सर एग्जेम्पशन की तैयारी पूरी है FM-SM के अंदर, अपने हार्ड वर्क को बढ़ाना है ना कि घटाना है। अच्छा, कुछ बच्चे सर इस बात से भी बहुत ज्यादा रिलैक्स मोड में आ चुके हैं कि कहीं ना कहीं उनको भी पता है 90% चांसेस हैं कि सर यहां पर हो सकता है लोकसभा इलेक्शन की वजह से एग्जाम पोस्टपोन हो जाए। मैं बार-बार तहे दिल से बच्चों से रिक्वेस्ट कर रहा हूं कि ऐसी कोई भी रिलैक्सेशन वाले मोड में अपने को नहीं जाना है जब तक इलेक्शन कमीशन और आईसीआई का कोई भी नोटिफिकेशन आता है, ठीक है ना। चलिए, अब सर आपने ये सब हमें बता तो दिया, बट अगर मान लीजिए हमें आपसे कोई मदद चाहिए तो हम कैसे लेंगे? तो मैंने कहा सर हम लोगों ने इस मई 2024 को ध्यान में रखते हुए, क्योंकि ये नया स्कीम का पहला अटेम्प्ट है, हम लोगों ने एक कॉम्बो ऑफर लॉन्च किया है at a very very attractive price of only triple nine, जिसमें आपको PP book, that is perfect practice book, जिसमें स्टडी मटेरियल के, एमटीपी के, आरटीपी के और पास एग्जाम के जितने भी क्वेश्चंस हैं वो सारे अवेलेबल हैं। फिर हमने एक पीआर बुक भी बनाई है जिसमें कॉन्सेप्ट की समराइज्ड कॉन्सेप्ट्स और उससे रिलेटेड जो भी रियली इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं उनको भी हमने वहां पर रखा है। तो ये पीपी बुक और पीआर बुक का एक कॉम्बो ऑफर हम लोगों ने बनाया है जिसमें हर क्वेश्चन का वीडियो सोल्यूशन आपको जरूर से मिलेगा। तो आप इस पर्टिकुलर कॉम्बो ऑफर को जल्दी से जाकर खरीदेंगे तो आपको बहुत ज्यादा सहायता होगी अपने पूरे एफएम और एसएम के सिलेबस को क्या करने के लिए सर, अपने रिवाइज करने के लिए, ठीक है ना, फॉर मई 2024, ठीक है ना। चलिए, तो यहां पर मैंने आपको सर रिवीजन कैसे करना है और कहां से कर सकते हैं ये भी मैंने आपको बता दिया। आज के लिए दोस्तों इतना ही रखते हैं, मिलेंगे इसी तरीके के इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेटिव वीडियोस में। आप इस चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर लें और इस वीडियो को लाइक करके बाकी सभी दोस्तों के साथ शेयर भी करें। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों।